लतन सूत नंबर पाँच लतन सूत यानी महा मच्चुन्जे सूत या महा मिट्चुन्जे सूत्र नंबर पाँच यंग बुद्ध सेट्थो परी वन्नी सुचिं समाधि मान नंतरिक कई माहू समाधिना तेन समोने विज्जती इदंपि धम्मे रतनं पडितं एतेन सचेन सुवत्ती होतु यंग बुद्ध सेट्थो परी वन्नी सुचिं यंग माने जो बुद्ध सेट्थो माने बुद्ध में सुरेष्ट जो बुद्ध ने सुरेष्ट बताया परिवन्ने का मतल होता है वर्निय यानि प्रसंसनिय परि माने पूरी तरह से प्रसंसनिय सुचिंग माने होता है बुलकुल पवित्र यानि कि बुद्ध ने जो स्रेष्ट जिसको प्रसंसनिय बताया जिसको सुद्ध बताया यानि समाधी में आनंतरिक का मतलब है बिना अंतर के लाब देने वाला अईम आहू का मतलब है कहा गया ऐसा उचाव ऐसी बात कही गई कि समाधी बिना अंतर के यानि कि आपने इधर समाधी लगाई आप सम्यक समाधी में इधर बैठे और जैसे ही आप बैठते हैं वैसे ही आपको फायदा होना सुरू हो जाता है इसका एक example आप सिंपल सा जीवन में समझ सकते हैं कि आपको बहुत गुसा आ रहा है अपने परिवार पे, अपने बच्चे पे, अपने घर पे, अपने नौकर पे, चाकर पे, अपने मालिक पे अपने दोस्त पे, अपने कुलीक पे, अपने हाप पे या हालात पे या सिती पे और आप बहुत ज़्यदा परिशान हैं तो आपको कहीं भी कोई भी जेगे कहीं भी आपको तुंद बैठ जाए और बैठने के बाद में अपने आपको देखना शुरू कीजिए सम्यक तरीके से और आप अपने गुसे को जैसी आप देखना शुरू करेंगे कि मुझे गुसा आ रहा है गुसा रहा है गुसा रहा है तो आपके देखते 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 जैसे जैसे समय निकलता जाएगा वैसे वैसे वो सान्त होता चला जाएगा अगर समयक समाधी है तो और अगर आपने समाधी लगाई है और समाधी में आपने जिस कारण से गुसा आया उस कारण को ब गई गई है ऐसा बुद्ध ने बताया इसको स्रेष्ट समाधिना तेन समो ने विजती यानि समाधिना तेन समो समाधी के समान कोई भी ने विजती नहीं विद्माने बताया जाता है यानि बुद्ध ने जिस समाधी को स्रेष्ट बताया पवित्र बताया और जिसकी पसंसा की और जो समाधी तुरंत लगाते ही लाव देती है ऐसा बताया गया ऐसा कहा गया है और जिस समाधी जैसा कोई भी विद्मान नहीं है जानकारी में नहीं है कि समाधी जैसा कोई भी ऐ इदम्पी धम्मे रतनंग पडितंग इदम्पी धम्मे रतनंग यानि यह भी धम्म के रत्म में सबसे स्रिष्ट बात है स्रिष्ट रतन है एतेन सचेन सुवत्ती हो तू इस सची बात से सभी का कल्यान हो सभी का स्वस्ती हो सभी स्वास्ते हो सभी हेल्दी हो जितने भी उस म समझ रहे हैं सभी स्वस्त्यों यह है रतन सूत नंबर पांच इसमें समाधी की स्रेष्टा बताई गई है यानि कि हर सूत में कहीं समाधी का स्रेष्ट बताया हुआ है कहीं धमका कहीं निबानपद का जो उस समय अच्छी अच्छी बात थी उस समय सबसे अच्छी बात यही ठी आज भी यही हैं मगर अभी लोगों की जानकारी से निकली जा चुकी है दिर दिर बापस आ रहे हैं लोगों को समझ आ रहा है खास तोर से जो लोग अब एकांत में रह रहे हैं उनको यह समझ में आता है कि दुनिया में सबसे इंपोर्टन चीज क्या है और वही है जो पहले से चली आ रही है ये है रतन सूत नमबर या महा मचुंजे सूत नमबर पाँच धन्यवाद चामी संखन्षर नंगाचामी